रेशियो वाला
आज मैं रेशियो शुरू कर रहा हूँ, ठीक है। परसेंटेज चेंज में आज हम रेशियो की फिर से बात करेंगे और रेशियो मैं शुरू भी कर रहा हूँ, नया topic ratio and proportion, right. तो परसेंटेज चेंज में ये था जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर प्राइस इंक्रीज कर रहा है, है ना, प्राइस अगर इंक्रीज कर रहा है तो पहले एक केस तो ये था कि आप कंजम्पशन की परसेंटेज बता दीजिए, यस और नो, कि उसमें क्या होगा, चेंज इंक्रीज होगा डिक्रीज। अगर एक्सपेंडिचर कांस्टेंट है, क्या है, अगर ये फिक्स दे रखी है तो अगर ये इंक्रीजिंग परसेंटेज आएगी तो ये कंफर्म है क्या आएगी, और अगर ये डिक्रीजिंग दे रखी होगी तो फिर ये अपने आप में क्या आ जाएगी, क्योंकि इन दोनों का अपोजिट होना जरूरी है, तभी सामने वाली वैल्यू क्या हो सकती है, कांस्टेंट आ सकती है। इन दोनों का मल्टीप्लाई किसके बराबर होता है, यस और नो। तो अगर किसी चीज़ का कोई फ्रैक्शन लो, किस चीज़ में चाहिए, कौन से क्वेश्चन में दिक्कत आ रही है, कोई भी क्वेश्चन ले लो, जैसे किसी प्राइस का कंजम्पशन ये हो रहा है, क्या हो रहा है, प्राइस का इंक्रीज सॉरी इतना हो रहा है, इतना प्राइस बढ़ गया, ठीक है, बढ़ा हुआ हमने दिखाया था, हम घटा हुआ देख लेते हैं एक बार। प्राइस मान लिया कम होता है, क्या हुआ प्राइस, तो आप कंजम्पशन में परसेंटेज डिक्रीज बताइए, क्योंकि डिक्रीज है ना, तो कंजम्पशन में क्या आएगा, परसेंटेज इंक्रीज आएगा, क्या आएगा, किस चीज़ को कांस्टेंट रखने के लिए, यही मतलब है ना। अगर शुगर का प्राइस इतना घट जाता है तो कंजम्पशन में कितना परसेंट इंक्रीज हम लेकर आए तो एक्सपेंडिचर क्या रहे, फिक्स रहे। तो कैसे करोगे बताओ? सबसे पहले इसको क्या करते हैं हम, 100/3 लिखेंगे, परसेंटेज की जगह क्या लिखेंगे, 1/100, तो कितना आ गया फ्रैक्शन। अब इसको डील करना बताया था मैंने आपको, अगर इंक्रीज करना हो तो इंक्रीज तो क्या करेंगे इसको, ऐसे 3 में 1 ऐड कर दिया 4/3, लेकिन इंक्रीज नहीं है अब की बार, इंक्रीज नहीं, क्या है, डिक्रीज है, प्राइस में डिक्रीज कर रखा है, तो क्या बनेगा, 3 में से 1 गया, टोटल में से कम, तो ये परसेंटेज रहेगा। ओके, प्राइस डिक्रीज हुआ, प्राइस तो प्राइस देखिए, प्राइस 3 से 2 हुआ है, कितना हुआ है, 3 से 2 हो गया ना, 3 से घट के कितना हो गया, यही तो डिक्रीज होना हुआ, तो कंजम्पशन क्या हो जाएगी, आपको पता ही दोनों अपोजिट चलते हैं, कैसे अपोजिट, ये कितना वैल्यू है 3/2, और 3/2 का रेसिप्रोकल करो तो क्या बनेगा, तो वही तो लिखा है ये दोनों आपस में P और C आपस में क्या है, रेसिप्रोकल है, क्या है, एक दूसरे का अपोजिट है, वो अपोजिट ऐसे ही करते हैं 1 बाई करके। अब चेंज कैसे निकालते हैं, दोनों में डिफरेंस कहां से चेंज हुआ, इनटू, तो कितना आंसर आएगा, ठीक है।
पता चला? कर लोगे? अब रेशियो एक नया चैप्टर है देखा जाए आपके लिए। अगर कुछ क्वेश्चंस क्या होंगे, परसेंटेज के रेशियो के मिक्स होंगे, क्या होंगे, डाटा इंटरप्रिटेशन में मिक्स क्वेश्चन आता है, कई क्वेश्चनों में तो परसेंटेज रेशियो एवरेज भी मिक्स हो जाता है, ठीक है। ये तीन चार टॉपिक ऐसे जो मिक्स क्वेश्चन होते हैं, परसेंटेज का क्वेश्चन, एवरेज का क्वेश्चन, परसेंटेज के साथ रेशियो तो मिक्स आ ही जाता है, ठीक है। ये दो तीन टॉपिक मिक्स होते हैं, ठीक है। अगर हम दो चीज़ों के बीच में रेशियो चेक करें तो उसका एग्जैक्टली मीनिंग क्या है। देखिए आप ऐसे एक बाउंड्री ले लो, इस बाउंड्री के आप चार पार्ट कर दो, तो बाउंड्री पहले एक थी, सिंगल थी, क्या थी, एक बाउंड्री थी, एक एरिया था ये, ठीक है, ये वन था। तो जब इसके आपने चार पार्ट कर दिए तो हर पार्ट को कितना पार्ट चला गया, इसके चार पार्ट आपने कर दिए, 1/4, 1/4, 1/4, 1/4, 1/4, 1/4, ठीक है। अगर इसको परसेंटेज में लेके जाऊंगा तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, लेकिन अभी मैं परसेंटेज नहीं करूंगा, ठीक है। ये सारे ऐड करके कितने बनना चाहिए और ये सब ऐड करके कितने बनना चाहिए, 1। अभी बताता हूँ कैसे। किसी को इतना पार्ट गया है, अगर उसको ये वाला पार्ट भी दे दे तो कितना पार्ट चला जाएगा उसके पास, आधा चला जाएगा। अब जब नीचे की चीज सेम हो तो डेनोमिनेटर सेम हो तो ऊपर की वैल्यू ऐड कर सकते हैं आप। तो ये 1 और 1 कितना होता है, 2, और 4 का 4, तो कितना ये ऊपर वाला एरिया कितना बन गया, 2/4, कितना बन गया, तो 2/4 1/2 तो होता है, कितना होता है। सिमिलरली किसी को ये पार्ट मिल गया तो इसको भी 2/4 मिला, ये भी कितना हुआ, तो 1/2 और 1/2 कितना होता है, 1। इसी में से 3/4 कैसे निकलेगा, ये एक पर्सन है, इसको 1/2 तो तब मिलेगा जब इसको इस पूरे एरिया के दो पार्ट मिले, कितने मिले, इसी पर्सन को अगर आप 3 पार्ट देते हो, कितने देते हो, 1 में से, तो 1/4 1/4 1/4 कितना पार्ट चला जाएगा इसको, 3/4, क्या होता है, 3/4। अगर इस किसी को कंप्लीट 4 के 4 पार्ट देते हो तो फिर उसको क्या होगा, कंप्लीट पूरा डोनेट कर देते हो उसको, कितना जाएगा, 1/4 1/4 1/4 1/4 1/4 कितना हो जाएगा, 1 2 3 4, 4/4, 4/4 कितना होता है, 1। समझ में आया? एक्चुअल में जो डिवाइड बाई चीजें हैं यही रेशियो होती है। क्या होती है? अभी मैंने लिखा अगर प्राइस, अभी अभी हमने क्वेश्चन किया, प्राइस 3 से 2 हो गया, क्या हो गया, तो प्राइस 3/2, ऐसे कुछ प्राइस को ऐसे लिख सकते थे कि प्राइस 3 से 2 हो गया, क्या हो गया। एक्चुअल हम पढ़ नीचे से रहे हैं क्योंकि हम इसको क्या मान रहे हैं उन क्वेश्चंस में, क्या मान रहे हैं हम इसको, टोटल मान रहे हैं, क्या मान रहे हैं।
प्राइस मतलब दो चीजों का ratio, A by B, A by B। ये चीजें अभी यूज आप धीरे धीरे समझ में आपको आएंगी। अब जैसे दो पर्सन है, ये दो पर्सन है, इनमें दो चीजें हमने डिवाइड करनी है इस रेशियो में। और अभी मैं आपको ये कह रहा हूं, आप मुझे बोलकर बताओ इस पार्ट की, ये ए पार्ट है इसका, ये बी पार्ट है, ये सी पार्ट है, डी पार्ट है। ये पर्सन ए है, ये पर्सन बी है। इस हिसाब से बताओ ए को कितना गया और बी को कितना गया। नहीं ये गलत कर, वहां ABCD part है ना, यहाँ एक्स वाई कर लेते हैं। एक्स एक पर्सन है, वाई एक पर्सन है। एक्स को क्या क्या मिला? अगर एक्स को वन रेशियो है, वाई को वन रेशियो है, तो एक्स को कितना पार्ट मिलेगा, क्या क्या मिलेगा? एक्स के हिस्से में क्या आएगा? 50-50 मत बोलो, ए आएगा, बी आएगा, सी डी, क्या क्या आएगा? देखो वन रेशियो मतलब का मतलब है इक्वल। क्या मतलब होता है? इक्वल। इक्वल का मतलब हुआ इक्वल, इसके दो इक्वल पार्ट कर दो, आधा ए बी जिसको आप 1/2 बोलते हो, अभी सिखाया 1/4 1/4 1/4, चार पार्ट है इसके, कितने हैं? और सी डी एक को दे दो। अब ये वाला सी डी इसको देना है या ये वाला सी डी इसको देना है, फर्क तो पड़ेगा नहीं क्योंकि दोनों तो इक्वल है। उनकी बस इस बात पे बहस हो सकती है दोनों, जब जैसे प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूट होती है, मुझे ये वाला पार्ट दो, इधर हवा ज्यादा आती है, अदरवाइज प्रॉपर्टी तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूट है, नो। तो मुझे जो स्ट्रीट वाला एरिया ना वो दो, मुझे बैक साइड वाला नहीं चाहिए, लेकिन इक्वल डिवाइड हुई ना, क्या हुई है? इसका मतलब है इक्वल। क्या इक्वल? मुझे ये बताओ, अगर दोनों को ऐसे प्रॉपर्टी दे दी गई है, अब कितना पार्ट डिवाइड हुआ दोनों को? 1/1 का भी मतलब इक्वल है, इसका भी मतलब क्या है? इक्वल है। अगर 3/3 दे दी तो तभी इक्वल है, लेकिन अगर ऐसे दे दी, अब बताओ क्या हुआ? 2:1, तो इसका मतलब क्या हुआ? एक्स को प्रॉपर्टी के दो हिस्से दिए गए और वाई को प्रॉपर्टी का एक हिस्सा दिया गया, राइट। तो इसको एक्स को दो हिस्से कौन से दिए? मान लिया कोई दो हिस्से उठा लो आप इसके, ये और ये ले लो, या ये और ये ले लो, तो एक्स को कितनी प्रॉपर्टी आई? हाफ। टोटल प्रॉपर्टी, अरे दो 1/4, दो 1/4 को ऐड करो, कितना आया? हाफ। एक्स को हाफ प्रॉपर्टी आ गई। वाई को कितना प्रॉपर्टी का हिस्सा आया? एक, और एक हिस्सा कितना है इसका? हाँ डी छोड़ दिया, डोनेट कर देंगे, ट्रस्ट में दे देंगे, होता है ना जैसे पेरेंट्स डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, उन्होंने चार हिस्से करने, तीन प्रॉपर्टी के तीन डिवाइड एक कर दिए, एक डिवाइड अपने पास रख लिया, यस और नो। तो इसका मतलब हुआ प्रॉपर्टी के आपने कितने हिस्से किए? दो और एक तीन, कितने हिस्से किए? थ्री पार्ट किए, जिसमें दो पार्ट एक को चले गए, टू पार्ट एक को चले गए और एक पार्ट एक को गया। क्योंकि प्रॉपर्टी के इक्वल पहले क्या करना है, प्रॉपर्टी के इक्वल हिस्से करने हैं आपने। सबसे पहले क्या करना है, अगर मैं कहूंगा ये सेम प्रॉपर्टी को 8 पार्ट में डिवाइड करना है तो इसके कितने पार्ट बनाने पड़ेंगे मुझे?
1 2 3 4, समझ में आया? 1 2 3 4 1 2 3 4, 8 पार्ट। अब हर हिस्सा कितना हो गया, समझिए आप इस चीज को। और अगर मैं यहां लिख दूं x को 3 और y को 4, बताइए क्या मीनिंग है इसका। X को प्रॉपर्टी के इक्वली 3 हिस्से जाएंगे, कौन कौन से? 1/8 1/8 1/8। तो कितना x के पास, y पे कितना गया? 4 पार्ट। 4 पार्ट इस प्रॉपर्टी का हाफ ही बनेगा। क्या बनेगा? क्योंकि इसके 8 पार्ट हैं, इसका हाफ बनेगा। तो देख लो 1 2 3 4, 4/8 4/8 कितना आया? हाफ। वैसे लिखेंगे तो 4/8, ये 1/2 ही बनेगा। तो इसके पता चला कि x को इस प्रॉपर्टी के 4 हिस्से आ गए, मतलब आधी प्रॉपर्टी किसके पास चली गई है। आप समझ रहे हो इनका मीनिंग, ये इसका मीनिंग है। अच्छा ऐसे लिख दें तो कि x और y को इक्वल गए तो 1/2 इधर आ जाएगी और 1/2 प्रॉपर्टी के दो हिस्से बनेंगे। 4/8 एक को चली जाएगी और 4/8 एक को चली जाएगी, ये 1/2 होता है, ये भी 1/2 होता है, हाफ हाफ इक्वल डिवाइड होगी। मतलब 4 पार्ट इसको x को चले जाएंगे और 4 पार्ट इसको चले जाएंगे नीचे वाले y को। समझ रहे हो? तो आप ये समझिए a by B form क्या रेशो समझ पा रहे हो आप रेशो कि ये जो चीज होती है इसका कुछ मीनिंग होता है, इसका कोई मीनिंग होता है, ये सर नो। इसका मतलब होता है आप डिस्ट्रीब्यूट कैसे कर रहे हो, कितने, इसका मतलब होता है पार्ट्स क्या होते हैं, ये भी पार्ट है इसका, ये भी कोई पार्ट है। अब ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये वाले पार्ट 1/8 होंगे, 1/4 होंगे, 1/7 होंगे, ये इस बात पे डिपेंड करेंगे जो टोटल प्रॉपर्टी है उसके आपने इक्वल हिस्से कितने किए। मतलब अगर इस प्रॉपर्टी के सिर्फ इक्वल आपने मान लिया 1 2 3 4 5 6, कितने पार्ट किए इक्वल? 7 पार्ट किए, कितने किए? तो हर पार्ट कितने कितने का आया? आप समझ रहे हैं? हम ये डिसाइड नहीं कर सकते कि एक पार्ट वन जो सबसे छोटा पार्ट होगा। अच्छा इक्वल है सारे पार्ट, क्या है? जैसे एक इस रूम के अंदर जो टाइल्स हैं वो इक्वल लगी हुई है सर नो, तो ये सारे पार्ट इक्वल है। क्या है? अगर किसी पर्सन को इस पार्ट में से 3:4 देना है तो इसका मतलब क्या है? 3:4, 1 2 3, तो कितना आ गया? एक पार्ट कितना चला गया, और दूसरे को 4 पार्ट, 1 2 3 4, दूसरे को कितना चला गया? I hope आप समझ पा रहे होंगे। तो अगर 7 को 7 से डिवाइड कर दें तो 3:4 का रेशियो रह जाएगा, क्या रह जाएगा? I hope समझ पा रहे होंगे आप, समझ में आया? तो आप ये डिसाइड नहीं कर सकते कि एक्चुअल में सारी प्रॉपर्टी के पार्ट कितने बने, ये तो क्वेश्चन में हमें देखना पड़ेगा कि उसका क्या लॉजिक है। लेकिन इससे हम ये जरूर देख सकते हैं किसको कितना पार्ट डिस्ट्रीब्यूट हुआ, किसको कितना पार्ट डिस्ट्रीब्यूट हुआ। समझ में आया? तो अभी जैसे क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, ये आपका एक टीवी है, ये रेफ्रिजरेटर है, ठीक है भाई, नोट नहीं करेंगे भाई, ठीक है, समझेंगे। उनके अमाउंट 1:1 है, उनकी अमाउंट का रेशियो 1:1 है। टोटल जो खर्चा आया है वो उनको परचेज करने में मान लिया 50,000 आया, कितना है? तो ये बताइए टीवी कितने रुपए का आया और रेफ्रिजरेटर कितने रुपीस का आया, ऐसे हमें देखना, ठीक है। बताइए, हमें पता चला है कि ये दोनों इक्वल है, क्या है? तो टोटल के दो इक्वल पार्ट कर दो, 25-25 हजार बनेंगे। ये इधर इक्वल है तो इधर भी इक्वल करना पड़ेगा, तो 25,000 एक साइड चला जाएगा और 25,000 एक साइड चला जाएगा। तो यहाँ हो गया आपका 25,000 और यहाँ भी हो गया, समझ रहे हो? ये एक वैल्यू है, क्या है? ये एक वैल्यू है, बट ये दोनों वैल्यू नहीं है, ये एक रेशियो है, क्या है? जो 1:1 है। लेकिन कल हम बात कर रहे थे जब परसेंटेज चेंज निकाल रहे थे, हम इसको वैल्यू अज्यूम कर रहे थे, क्या अज्यूम कर रहे थे? समझ में आया आपको? याद है वो बात? मैंने कहा था आप इसको कभी वैल्यू अज्यूम मत करो, क्या मत करो। आज हम इसको बोल रहे हैं ये वैल्यू नहीं है, कोई वैल्यू ये आ रही है। एक्चुअल में आपको एक बाहर से एक फैक्टर लेना होता है एक्स, उस एक्स को आप इससे मल्टीप्लाई कर दो और इससे मल्टीप्लाई कर दो, तो दोनों में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दोनों में। अब की बार वो एक्स आपका 25,000 हो गया, क्या हो गया? अब करो 25,000 को दोनों तरफ मल्टीप्लाई, 25,000 इंटू 1 और 25,000 इंटू 1। अगर वो वैल्यू x 1 होती, मान लिया 1 इंटू 1 1 और 1 इंटू 1 1, तो वैल्यू बन गई, क्या दिक्कत है? तो वैल्यू तो ये अज्यूम हम कर ही सकते हैं अगर एक्सटर्नल फैक्टर x कितना हो जाए, 1 हो जाए। समझ में आया? यही वो है, यही वो 1, यही वो वैल्यूज होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, आगे चलकर मैं बताऊंगा क्या होते हैं, HCF होते हैं, क्या होते हैं। लेकिन जब क्वेश्चन हम करेंगे तो हम इन चीज़ों को ज़्यादातर डील नहीं कर सकते, सिर्फ समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से। हमें यहीं से कुछ कॉन्सेप्ट बनाना होगा कि हमारे दोनों आंसर सेम आ जाएं यहीं से कुछ करके, ठीक है। मैं ट्रिक सिखाता हूँ आपको, क्योंकि अभी हमारा रेशियो डिस्टर्ब भी होगा, इक्वल नहीं भी आएगा। यहाँ से ट्रिक सीखो, जब भी आपको रेशियो दे रखी हो तो क्या करो, आंसर तो आपके पास है ही ना, आप क्या करो, मुझे ये बताओ ये कितना क्या दे रखा है, ये टोटल है, ये क्या एक, इसका भी टोटल कर दो, कर दो टोटल, 1 और 1 कितना होता है, ये भी टोटल हो गया, ठीक है, 1 और 1 2। रेशियो का हमेशा आपको टोटल करना है और टोटल के साथ कंपेयर करो आप, ये भी टोटल, ये भी टोटल। इस टू में ऐसा मैं क्या करूं कि 50,000 हो जाए, इस टू में मैं क्या मल्टीप्लाई कर दूंगा, ये 25,000 हमारी क्या जाएगी हमेशा, क्या वैल्यू आएगी हर क्वेश्चन में, एक्स। अब करो एक्स को मल्टीप्लाई इससे, कितना आएगा आंसर? अरे कितना आएगा, और ये कितना आएगा? अब आप इसको रुपीज लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो? इसको रुपीज नहीं मत लिख देना कि ये वैल्यू नहीं है। जब तक ये किसी एक्स से मल्टीप्लाई नहीं होती दोनों रेशियो, तब तक ये वैल्यू नहीं हो सकती। अगर मैं इस क्वेश्चन को अभी कभी चेंज करूं, क्वेश्चन को अभी कभी मैं चेंज करूं कि आपके पास दो रेशियो हैं, एक पर्सन एक्स एक पर्सन वाई, उनका रेशियो 3:2 का है और उन्होंने कोई अमाउंट परचेज की, वो अमाउंट मान लिया 5,000 रुपये। तो आप ये बताइए कि इस पर्सन एक्स ए को कितना मिला और बी को कितना मिला, बताइए। इनके बीच में कोई रेशियो दे रखा है, क्या दे रखा है? 5,000 डिस्ट्रीब्यूट करने हैं दोनों में, कैसे करोगे? ट्रिक से। ट्रिक क्या, अभी क्या ट्रिक लगाई थी? अच्छा, मैथ का सिंपल रूल है, आपने ना छोटी छोटी चीजों पर अप्लाई करने हैं पहले ट्रिक, किस पे ना, छोटी कैलकुलेशन के ऊपर, समझ में आया? और पेपर में भी अगर आपको बड़ी कैलकुलेशन पे सॉल्व नहीं हो रहा तो छोटी कैलकुलेशन यूज करो। जैसे ये वाला तो हमेशा याद रहेगा आपको, बाई चांस आप वहां फॉर्मूला भूल गए, क्योंकि इस कैलकुलेशन को करोगे इसका आंसर तो आपको पहले से आ जाएगा। अरे आपके दिमाग में है ना कि इक्वल पार्ट है। अब आप देख लो कि मैं क्या करूं यहाँ पर कि 25 आंसर आ जाए, तो 1 और 1 2 करोगे, कंपेयर कर लोगे, करो वहां पे ये क्या दे रखा है टोटल, इसका टोटल करो कितना आया, 3 और 2 का कितना आया, 5 को इससे रिलेट करो, 5 में मैं क्या मल्टीप्लाई करूं, अब ये कोई वैल्यू, ये कोई वो नहीं है, ये x है, इसको आप थोड़ी देर के लिए HCF भी बोल सकते हो, क्या बोल सकते हो? तो करो 1000 को इससे मल्टीप्लाई, कितना आंसर आया, इसको कितना मिला ए को, और बी को कितना मिला, 1000 को इससे मल्टीप्लाई करो कितना आया? अरे समझ में आया? रेशोज का टोटल टोटल के साथ इक्वेट करो, रेशोज का टोटल टोटल के साथ इक्वेट करो, कर लोगे? अब धीरे धीरे चीजें बढ़ेंगी। 3 पर्सन होंगे, राम, श्याम, मोहन, ठीक है, उनकी आपस में रेशो दे रखी है, ये दे रखी है 3 2 5 R R S M, ठीक है। ये बड़े ये सिंपल सिंपल से इजी क्वेश्चन अगर एग्जाम में आते हैं तो ये कुछ भी नहीं है। आपको ये बताना है कि उन वो तीनों मिलके कितना अमाउंट कंज्यूम करते हैं, कमाते हैं, इनकम उनकी टोटल इनकम ले लो, टोटल इनकम ले लो, उनकी इनकम कितनी है, ठीक है, कितना बनाई, कितना बना ये? 1 लाख बन गया। 3 लोगों की टोटल इनकम क्या है ये? आप ये बता दो कि राम की इनकम कितनी है। अब राम की इनकम को आप 3 रुपीज नहीं बोल सकते, 2 रुपीज नहीं बोल सकते, 5 रुपीज, ये वैल्यू नहीं है। अभी लास्ट केस में आपने जो पिछला क्वेश्चन किया, टीवी कितने का आया था? 3000 का ना, लास्ट क्वेश्चन किया था कुछ था उसमें। और रेफ्रिजरेटर कितने का था? 2000 का ना। इनको दोबारा डिवाइड करना, फिर से ए बाई बी फिर से करना, कितना आंसर आएगा देखो, फिर से ए बाई बी करो, 3/2 रेशो वही आ रहा है, यही था ना ओरिजिनल रेशो। और ये डिवाइड करने का मतलब क्या, यहाँ से 1000 बाहर निकाल दो आप, जब इससे 1000 बाहर निकालोगे तो ऑलरेडी क्या बचेगा, 1000 ही तो मल्टीप्लाई किया था दोनों में, अगर वही बाहर निकाल दोगे तो 3/2 ही बचेगा। इस चीज पे नहीं जाना कि रेफ्रिजरेटर ज्यादा कॉस्टली होता है टीवी से, वो अच्छे दिन वाली बात, वो हाइपोथेटिकल है, राइट। उसी तरह ये भी हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है। अब मुझे ये बताओ क्या करेंगे, टोटल दे रखा है, इसका टोटल कर दो, क्या बनेगा, 3 2 5 और 5 10। एक चीज और मैं आपको बता दूं, अगर बाई चांस ये जो टोटल रहता है इसके टोटल के साथ इक्वेट पूरा पूरा ना हुआ, इक्वेट मतलब पूरा पूरा डिवाइड नहीं हुआ, तो कोई बात नहीं, मान लिया फ्रैक्शन आपका क्या आ गया, अब मैं बता दूंगा नेक्स्ट क्वेश्चन करके दिखा दूंगा फिर क्या करना है, ठीक है। अभी तो मैं वो क्वेश्चन ले रहा हूँ कि आप इक्वेट करके डेसिमल फ्रैक्शन ले लें, ठीक है। करो 3 2 5 और 5 कितना टोटल आया है, 10। कितना है, अरे 10 ही तो आया। 10 से अब HCF निकाल लो आप, 10 से HCF बना आपका। 10 में मैं ऐसा क्या करूं कि 1 लाख हो जाए, 10 में मैं ऐसा क्या करूं कि 1 लाख हो जाए, 10 में क्या मल्टीप्लाई कर दूं, 10,000। कितना मल्टीप्लाई कर दूं, 10,000 में 4 जीरो होती है, ठीक है, 4 जीरो ये और एक ये, 5 हो जाएंगे, तो 10,000 हमारा क्या आ गया, HCF। अब HCF को एक बार इससे मल्टीप्लाई कर दो, एक बात याद रखना, HCF तीनों से मल्टीप्लाई होगा। कितना आंसर बनेगा यहाँ पर, 30,000 तो राम की इनकम है, इसकी कितनी है 20,000 और इसकी 50। अब फिर से समझाता हूं, जितनी वो टोटल इनकम है उसके आपने इक्वल 10 हिस्से करने हैं। क्या करने हैं, करो 10, 1 लाख के 10 हिस्से करो, 10,000 एक पार्ट, जैसे ऐसे 10 हिस्से बना लो ना, ऐसे बना लोगे तो हर हिस्से में कितना कितना अमाउंट रख दो, 10-10 हजार रख दो, कितना रख दो, 10-10 हजार रख दो, रख दोगे? यही वही क्वेश्चन चल रहा है देखो अभी भी। या इसको 1/10 पार्ट में डिवाइड कर दो, 1/10 कितना होता है, 1 लाख का 1/10 का तो 10,000, समझ रहे हो? तो 10 लाख के आपने, सॉरी 1 लाख के 10 हिस्से करते 10-10 हजार हर बॉक्स में डाल दिया। इसको कितने पार्ट देने हैं, 5 पार्ट, इसको 5 पार्ट देने हैं, तो उठा लो 5 पार्ट यहाँ से, 1 2 3 4 5, उठाओ जी अपने पांचों पार्ट उठा लिए इन्होंने। कितने पैसे आ गए इनके पास, 50,000 आ गए। इनको बोला 2 पार्ट उठाने इसमें से, तो कोई 2 पार्ट उठा लो, कितने पैसे आए इनके पास, इनके कितने पार्ट, इनके पास टोटल के कितने पार्ट आएंगे, 3 पार्ट, तो ये 3 पार्ट उठा लेंगे, 1 2 3, कितने पैसे आए इनके पास? अरे आया समझ में?
तो जो टोटल होता है ना, अब वही बात है, यहाँ पर 1/10 1/10 का फैक्टर बन रहा है। 1/10 को जब इससे मल्टीप्लाई किया तो 10 के 10 के वैल्यू आ गई। अभी मैं 1/10 1/10 भी लिख सकता हूँ, लेकिन वैल्यू है हमारे पास, क्या दिक्कत है, क्या कहते हो। ये जो वैल्यूज आ रही है ये हमेशा ऐड करके ये इस टोटल के इक्वल है। समझ में आया? एक छोटा सा क्वेश्चन ऐसे लेके देखो, अगर मतलब दो चीज़ों में, दो लोगों में ये रेशियो है मान लीजिए, और उनका सामने जो टोटल इनकम आ रही है वो मान लिया, ये तो पूरा पूरा डिवाइड कुछ ऐसी वैल्यू 3 और 2 5, 5 से क्या डिवाइड नहीं होता, जैसे कुछ भी ले लिया आपने, 94 रुपीज़ डिस्ट्रीब्यूट करना है इनमें, क्या करना है, कुछ भी करके देखते हैं। तो 3 और 2 क्या हुआ, एक और क्वेश्चन इधर साथ साथ कर लेते हैं, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं दोनों का, राम और श्याम, ठीक है, ये 3 और 2 और इनका रेशियो मान लिया अभी 100 है, ठीक है, तो इनका टोटल किया कितना आया 5। 5 में ऐसा क्या किया आपने, 5 में ऐसा क्या मल्टीप्लाई किया आपने कि 100 आ जाए, क्या आ जाए, तो क्या वैल्यू आई थी वो, अरे क्या वैल्यू आई थी, 20 आएगा ना, 20, 20 यहां से मल्टीप्लाई करो कितना बन जाएगा, और यहां कितना बन जाएगा 40, ठीक है। अब ये लॉजिक याद रखना, ठीक है, ये 5 को 94 से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। अब 5 में मैं ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि कितना आ जाए, तो हमारा जो एक्स आया की बार कितना आया, अरे समझ रहे हो, अब 90 एक्स हमारा चाहे कंप्लीट वैल्यू हो, कंप्लीट वैल्यू कितना आया था अभी एक्स पीछे 20, या फिर इस तरह को, हमें इससे क्या मतलब है, एक्स हमारा आ गया कोई बात नहीं, एक्स को उठा के एक बार इससे मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आंसर आया 94/5 × 3। आपका आंसर फ्रैक्शन में आ जाएगा भाई, हमें इससे क्या ही लेना। मैंने कहा ना कि आपने रेफरेंस छोड़ इजी क्वेश्चन लेना, क्या लेना है, टफ नहीं लेना। इसका कितना बन जाएगा एक्स, अरे एक्स तो वह हर बार एक्स ही तो मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसका क्या मल्टीप्लाई कर दो 94 × बाई 5, ये एक्स है इंटू 2, बस हो गया। तो यही केस हो सकता है, या तो पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा या नहीं होगा, क्या कहते हो। अल्टीमेटली क्वेश्चन उसी का गलत होने वाला है जिसको एक्स निकालना नहीं आ रहा है, मतलब HCF निकालना नहीं आ रहा है, दोनों केस में, यस और नो, निकल जाएगा एक्स। तो आपने क्या करना है इसमें, अभी कल परसों कुछ परसेंटेज के क्वेश्चन पूछने आए जैसे आप आए थे, तो वो चीज लिखी होती है कि इसमें मैं ऐसा क्या करूं, वो मान लो ये आ जाए, और ये चीज़ें सही सीरियसली मैं आपको बता रहा हूँ, आपको करने से ही आएंगी। जब आप करना शुरू करोगे ना तो यही 8-10 दिन की प्रैक्टिस के बाद आपको ऑटोमेटिकली दिमाग में आने शुरू हो जाएंगी इनको ऐसे डील करना है। I hope आप समझ पा रहे होंगे कि अब रेशो का कुछ आइडिया आपको आया, क्लियर है? अब डायरेक्ट करना है आपने क्वेश्चन रेशो के, ठीक है, ठीक है। अब मुझे ये बताइए, अगर 10 लोगों में भी डिस्ट्रीब्यूट पेपर में हो गया A B C D E कुछ भी आ गया, 10 लोगों में डिस्ट्रीब्यूट हुआ, अगर कन्वेंशनल तरीके से तो बहुत टाइम लगना है, मैं आपको बता दूं। 10 लोगों में प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूट की, किसी को एक पार्ट, किसी को 2 3 4 5, और सामने टोटल लिखा हुआ है, तो कुछ भी डरने वाली बात नहीं है। रेशोज का टोटल सामने टोटल से कंपेयर कर लो, वहां से एक एक्स आ जाएगा, जो एक्स आएगा 10 के 10 लोगों में मल्टीप्लाई कर दो उठा के, यस और नो? अरे समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? सिर्फ क्वेश्चन की लेंथ बढ़ सकती है, उसमें कंसेप्ट चेंज नहीं होगा। समझ में आया? ये पहली बात। अब यहां से ट्रिकी क्वेश्चन पूछा गया एक बार, ट्रिकी क्वेश्चन ये है, मान लिया एक टीवी दिया, एक रेफ्रिजरेटर दिया, ठीक है, ठीक है, उनकी रेशोज का क्वेश्चन पढ़ो, उनका रेशो ये है, the difference in their price, the difference, ये क्वेश्चन में लिखा था इन their price, उनके प्राइस में जो डिफरेंस है वो 5000 है, कितना है, या 10,000 ले लो मान लीजिए। फाइंड टीवी का अमाउंट, टीवी कितने रुपए का है और रेफ्रिजरेटर कितने रुपए का है, ठीक है। अच्छा, इससे पहले वाला क्वेश्चन कैसे आया था, the TV and fridge का जो टीवी एंड फ्रिज रेफ्रिजरेटर का जो रेशियो ये है, दोनों का डिफरेंस की जगह वहां लिखा हुआ था टोटल, टोटल वर्ड था वहां पे, क्या था, टोटल इतना रेवेन्यू बनता है, इतना आपको देना है उसके लिए। उसका क्वेश्चन कुछ और था, वो साइड में लिख लेता हूं मैं, वो भी लिख लेता हूँ। ये टीवी है, ये रेफ्रिजरेटर है, इन दोनों को, ये ट्रिकी क्वेश्चन है, यहाँ लिख देता हूँ मैं, ट्रिकी है ये, ट्रिकी, और यहाँ टीवी, यहाँ रेफ्रिजरेटर आप डाल रहे हो, दोनों का रेशियो ये है। टोटल जो उन पे एक्सपेंडिचर आया, एक्सपेंडिचर समझते हो क्या होता है, मान लिया 10,000 आया, कितना है, तो टीवी कितने अमाउंट का है और रेफ्रिजरेटर कितने अमाउंट का है, दोनों जगह आपने अमाउंट ही बता रही है, टीवी की और रेफ्रिजरेटर की। बताइए आप समझे, क्वेश्चन की स्टेटमेंट दोनों जगह सेम है, समझ रहे हो? यहाँ क्या बनेगा, टोटल दे रखा है, टोटल ये है, तो 3 और 2 का 5, रेशो का ऐड, 5 को 10,000 से मल्टीप्लाई करो, 5 में मैं ऐसा क्या करूं, क्या मल्टीप्लाई करूं कि 10,000 आ जाए, क्या करें, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई, 2000। 2000 को आपने एक बार इससे मल्टीप्लाई करना है और एक बार इससे मल्टीप्लाई करना है, कर लोगे ना, कितना आंसर आएगा, टीवी कितने का आएगा और रेफ्रिजरेटर कितने का आएगा? 4000 का। क्या कहते हो? उठा के एक्स को मल्टीप्लाई कर दिया, समझ रहे हो? सेम क्वेश्चन तो ये भी है, यहां पर भी यही आंसर आएगा क्या? नहीं, यहां पर रेशियोज जो दे रखी है डिफरेंस के साथ दे रखी है, किसके साथ? अगर टोटल दे रखा हो तो रेशियो का टोटल इस टोटल, ये भी टोटल है, टोटल को रेशियो के टोटल के साथ कंपेयर किया, 5 को कंपेयर किया टोटल के साथ। अभी क्या दे रखा है? डिफरेंस, और ये भी अमाउंट डिफरेंस है, दोनों के रेट के डिफरेंस है। तो 3 और 2 का रेशियो का डिफरेंस कितना होगा? 1। कितना होगा? और वो 1 किससे रिलेट होगा? 10,000 से। किससे? 1 में मैं ऐसा क्या करूं कि 10,000 बन जाए कि 10,000 ही करना पड़ेगा मल्टीप्लाई, क्या करना पड़ेगा? तो अब की बार x कितना आया? 10,000। 10,000 के एक बार 3 से मल्टीप्लाई किया तो कितना रेट आ जाएगा इसका? 30,000 हो गई। वही x change हो गया आपका। क्यों चेंज हुआ? क्योंकि अब की बार रेशियो का ऐड नहीं करना था, टोटल नहीं दे रखा, ये जो 10,000 है टोटल नहीं है, ये डिफरेंस है उनके रेट का। क्या है? इसको बोलते हैं आधी अधूरी नॉलेज। कि अगर आपने यही नॉलेज ले गेन करके अच्छा टोटल कर लेंगे, हम तो हर क्वेश्चन का टोटल करेंगे, नहीं करेंगे टोटल, आप देख लेंगे इस बात को कि कहीं डिफरेंस तो नहीं दे रखा, तो फिर रेशियो को क्या करेंगे? डिफरेंस। डिफरेंस कितना है? 1। हाँ, उसके आगे का काम वही है कि उस डिफरेंस को जो अभी आपने निकाला रेशियो का डिफरेंस, उसको डिफरेंस के साथ कंपेयर करो। 1 में मैं ऐसा क्या करूं कि 10,000 बन जाए, 10,000 ही मल्टीप्लाई करूंगा, 10,000 इंटू 3 30,000, और ये कितना बनेगा? 20,000। एक बार क्रॉस चेक करो कि 30,000 और 20,000 के रेट में डिफरेंस कितना होता है? 10,000 होता है, ये ठीक आया। हाँ जी, 6,000 रुपये ये और 4,000 रुपये, दोनों को टोटल करो, एक्सपेंडिचर कितना बन रहा है? 10,000। टीवी और रेफ्रिजरेटर के टोटल प्राइस को ऐड करें तो 10,000 बनना चाहिए, लिखा हुआ है, बन रहा है 6,000 और 4,000 10,000। यहाँ दोनों का रेट का डिफरेंस 2,000 आ रहा है, है ना। हमने डिफरेंस के हिसाब से कुछ करना भी नहीं है क्योंकि डिफरेंस वाला तो कुछ पूछा ही नहीं है, टोटल दिया था, टोटल निकाल दिया दोनों का। एक चीज याद रखना, जितने भी वैल्यू दे रखी है और जो टोटल दे रखा है तो वैल्यू ऐड करके टोटल के बराबर आनी चाहिए। अभी 3 लोगों की प्रॉपर्टी हमने बांटी थी तो 1 लाख वाला क्वेश्चन, क्या सबकी 50,000 एक को आए थे, 20,000 एक को, 30,000 एक को, तो 1 लाख बन गया था ना टोटल, क्योंकि उसमें हमने रेशो का टोटल निकाला था। किसका टोटल निकाला था? तो टोटल टोटल से इक्वेट किया। यहां पर अगर आपने टोटल कर दिया तो गड़बड़ हो जाएगी क्वेश्चन में। क्या गड़बड़ होगी? एक्चुअल में आप टोटल निकाल रहे हो, यहाँ डिफरेंस दे रखा है। तो अब देखो आप जो आपकी वैल्यू आई है 30,000 और 20,000, वो बिल्कुल डिफरेंस आया है 10,000 जो दे रखा था क्वेश्चन में। यस और no? Question itself speaks, question खुद बोलता है कि आपने मुझे कैसा डील किया है, और वो इसका जो आपने सोल्व किया है वो क्वेश्चन में अब आपको रिफ्लेक्ट भी होना चाहिए कि यही सोल्व हुआ। समझ में आया? हाँ जी, एनी डाउट एंड डिफिकल्टी समझ में आए? तो ऐसे 30-40% क्वेश्चन तो आपके ऐसे ही सोल्व हो जाएंगे जो आप इस कॉन्सेप्ट से अगर आप इसको सोल्व करना चाहो, ठीक। अब थोड़ी सी दिक्कत क्या आने वाली है, मान लीजिए एक पर्सन ए है, एक बी है, एक बी है और एक सी है। अब ये लेवल 2 के क्वेश्चन है, ठीक है, लेवल 2 के क्वेश्चन 1, इन दोनों में रेशियो दे रखा है 1 2 और इन दोनों में रेशियो दे रखा है 2 3, ठीक है। बी का ना ए के साथ भी कंट्रीब्यूशन है और बी का सी के साथ भी, वैल्यू 4 दे रखी है और पर्सन कितने आए 3, पर्सन कितने आए, अरे ए बी सी। आपको ये पूछा है जो इनकम है इनकी टोटल इनकम, टोटल, ये वर्ड बड़े ध्यान से पढ़ना है पेपर में कि टोटल लिखा है कि डिफरेंस लिखा है। टोटल जो लिखा है वो है, मान लिया इनका जो इनकम का जो टोटल है वो मान लिया 6000 रुपये, कितना है। आप ये बताइए कि ए को कितना अमाउंट आया, बी को कितना अमाउंट आया, सी को कितना अमाउंट आया। इससे पहले तो अब तक तो ठीक था, अब तक क्या था, अब तक मान लिया ऐसे क्वेश्चन था 1 2 4, हम क्या कर रहे थे इन तीनों का एडिशन, अरे यही कर रहे थे, उस टोटल को इस टोटल के साथ कंपेयर करके आंसर कर एक्स निकाल रहे थे, एक्स को एक बार इसमें इसमें मल्टीप्लाई कर रहे थे। अब दिक्कत क्या है, हमारे पास रेशियोज 3 हमें लिखनी है, लेकिन वहां पे 4 वैल्यू लिखी है, क्या लिखी है, समझ में आया? तो एक चीज याद रखना, अगर बी दोनों जगह सेम है सेंटर वाला तो आप उसको ऐसे लिख सकते हो डायरेक्ट। अब देखो बी का ए के साथ कितना कंट्रीब्यूशन है, बी का ए से, बी ए के साथ 2 पार्ट शेयर कर रहा है, बी सी के साथ भी कितने पार्ट शेयर कर रहा है, 2 पार्ट, तो यहां भी 2 पार्ट शेयर हो रहे हैं, इधर भी 2 पार्ट शेयर हो रहे हैं। तो आप इस लेवल 2 के क्वेश्चन में आप एक रेशियो ऐसे बना दें, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, इसमें मैं कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगा आपको कि बी का कंट्रीब्यूशन, बी ने 2 पार्ट इधर कंट्रीब्यूट किए, बी ने 2 पार्ट इधर कंट्रीब्यूट किए टोटल प्रॉपर्टी की, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको ए बी सी मान सकते हैं। इसके बाद ये लेवल 1 का क्वेश्चन बन जाएगा। वही कैसे करोगे इससे आगे, अरे कैसे करोगे, रेशियो 3 आ गई, पर्सन भी 3 है, एक्स निकाल लो, एक बार इससे मल्टीप्लाई कर लो, एक बार इससे, एक बार इससे, बताओ क्या आंसर आएगा। 1 2 3 और 3 6 है ना, 6 में मैं क्या मल्टीप्लाई करूं कि 6000 आ जाए, यस और नो। अच्छा अब आपको ये भी पता है कि अगर पूरा पूरा डिवाइड नहीं हुआ तो एक्स तो तब भी निकल जाएगा, समझ रहे हो, इसलिए ये ऐसे छोड़ के मत आना क्वेश्चन को, सर तो पूरा पूरा डिवाइड ही नहीं हो रहा था, होगा नहीं होगा तो उठा लो उसको एज it is, ठीक। क्या आंसर आएगा यहाँ से, ये तो पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, 1000 आ गया, ये एक्स आ गया आपका, एक्स यहाँ मल्टीप्लाई करो कितना आया, ये कितना हो जाएगा, इसके साथ मल्टीप्लाई करो 2000, मैं वैल्यू सिंपल ले रहा हूँ इस आपको समझाने के लिए, ये कितना हो गया 3 2 5 और 1 6, 6000 टोटल इनकम है, टोटल टोटल के साथ इक्वेट हो रही है। तो लेवल 2 में इस तरह से भी चीज़ें हो सकती हैं। अच्छा, बड़े ही सिंपल सिंपल से क्वेश्चन आपसे इतना भी पूछ सकता है कई बार तो कि ये बताओ फाइनल रेशियो क्या बनेगी इनकी। फाइनल रेशियो कुछ नहीं बनेगी, यही बनेगी इसकी 1 2 3। क्या बनेगी? मतलब अगर इस रेशियो से 4 क्वेश्चन आने हुए तो एक तो रेशियो से ही पूछेगा इसकी फाइनल रेशियो बताओ, तो ठीक है 1 2 3 इसकी रेशियो। लेकिन इसमें कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है जब पर्सन की रेशियो डिस्टर्ब हो जाती है। जैसे कि ये नोट कर लिया, इसका फाइनल रेशियो बताओ, फाइनल रेशियो, बाकी तो बात की बात है, वो बार बार अमाउंट नहीं निकालेंगे, बहुत प्रैक्टिस कर दी। फाइनल रेशियो बताओ ABC का कितना आ रहा है, 3 4 2 3 का, ठीक है।
3 4 6
ए बी का 3 4 है और इसका 2 3, ठीक है। और बताओ बस कितना है,
3 4 6
3 4 6 बता रहे हैं वही। ये कह रहे हैं कि ए का रेशियो, बी का रेशियो, सी का रेशियो 3 4 6 आ रहा है। ये बताइए, पहले चेक कर लेते हैं इनका आंसर ठीक आ रहा है कि नहीं आ रहा। ए और बी का रेशियो कितना बन रहा है, 3 4 दिख रहा है यहाँ पर भी 3 4, ठीक है। यहाँ देखते हैं 4 6, लेकिन ये तो 2 3 है। अगर ये वैल्यू 4/6 है, कितनी है, 4/6 को ऊपर नीचे अगर 2 से डिवाइड कर दें हम, किससे डिवाइड कर दें तो कितना आएगा, तो मतलब 4/6 कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ 2:3 ही है, एक ही बात है, यस और नो। तो मतलब इसका इनका आंसर ठीक है, हमें एल्गोरिथम देखनी है बस। फिर तो क्या देखनी है कि 3 4 6 कैसे बना, क्या कहते हैं। तो बहुत सारे इसके तरीके, कोई भी एक तरीका फॉलो कर लेंगे, ठीक है। फाइनल रेशियो निकालनी आनी चाहिए, क्योंकि अगर यहाँ से रेशियो निकालनी आ गई फिर तो टोटल करना है आपको इक्वेट, ठीक है। चलिए वो तरीका देख लेते हैं, 3 4 6 कैसे है। ये ए, ये बी और सी। ए और बी का रेशियो कितना है भाई, 3 4, और इसका रेशियो कितना है बी और सी का, हाँ जी लिख लिया, क्या करो, इस 2 को यहां कॉपी कर दो, इस 4 को यहां कॉपी कर दो, 6 8 और 12 ऐसे लिख लो, ठीक है। अगर 6 और 8 को 2 से डिवाइड करूं, मैं किससे डिवाइड करूं, 2 मल्टीप्लाई किया ना मैंने इसमें, इसमें भी 2 इसमें भी 2, तो दोनों को 2 से डिवाइड करो, क्या आएगा यहां से 3 4। तो चेक कर रहा हूं कि 3 4 बन रहा है, ठीक है। इसको 6 या 12 भी बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, जिन्होंने आपने 3 4 6 बोला ना, उसको 6 या 12 भी बोल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, मैंने क्या किया, इस 3 को भी 2 से मल्टीप्लाई किया, 2 इसको भी 2 से, तो दोनों को 2 से डिवाइड करो वापस, तो वापस 3 4 आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अच्छा, ये 8 और 12 है, अगर मैं इसको 2 से ही 2 से 2 2 8/12 है, 8/12 है, इसको मैं 2 4 8 और 2 4 से कर दो, 4 2 8 4 3 तो 2 3 बन रहा है। अरे 4 से करके देख लो ना, मैक्सिमम फैक्टर तो 4 4 ही बनेगा। तो यहाँ 6 से 12 कैसे आया, ये भी इसका एक आंसर है। जो आंसर जो बोल रहे थे आप, क्या बोल रहे थे, 3 4 6, ये सेम है। इसको आप एक बार दोनों को 2 से डिवाइड करो, 2 4, एक ही तो बात है, पूरी वैल्यू को 2 से डिवाइड कर दी, तो जैसा आंसर इनका आएगा फाइनल आंसर हमारा भी वही बनेगा। अगर इन्होंने ये बोल दिया कि ए बी सी का टोटल अमाउंट मान लिया ये है, इनको डिस्ट्रीब्यूट करना है इनको, तो या तो इससे सॉल्व कर लो या इससे सॉल्व कर लो, आंसर सेम आएगा। करके दिखाओ, मैंने फाइनल रेशियो निकाल दिया, सुन लो कैसे किया है फिर से। आप जब भी पेपर में बैठेंगे तो इस तरह से फिगर आपको दिखेगी, इसका पड़ोसी, इसका नेबर ये है, तो नेबर जब भी कुछ दिक्कत होती है तो कौन पहले आएगा, नेबर पहले आएगा, तो यहाँ नेबर यहाँ फिल कर दो, कर दिया, ये नेबर यहाँ फिल कर दिया। इसका नेबर कौन है, 4, उसके बाद इनकी क्या कर दो आपस में मल्टीप्लाई, क्या कर दो, तो 3 2 2 6, 4 into 8, 4 into 3 12 आ गया बस। यहीं से भी सॉल्व करोगे तभी आंसर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि डिवाइड हो सकता है, क्योंकि जब आप एक्चुअल में जब डिवाइड कर दोगे सबको 2 से, तो इक्वेशन छोटी बन जाएगी और इक्वेट करना आसान हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपके लिए, तो अगर पूरी की पूरी वैल्यू सेम नंबर से डिवाइड हो रही है तो आप चाहो तो छोटा कर सकते हो। करिए स्टार्ट, कितना अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट होगा, राइट।
हाँ ठीक है यार, अरे करना आया भाई, कैसे फील करना है? नेबर से, पड़ोसी से। यहाँ 2 नहीं था तो 2 डाल दिया, यहाँ कुछ नहीं था तो 4 डाल दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, आंसर आ जाएगा सीधा। कितना कितना आ रहा है। उसके बाद तो अगला क्वेश्चन सिंपल ही है, या तो यहां से कर लो, इस रेशो से कर लो, या इससे कर लो, आंसर सेम है क्योंकि ये दोनों सेम बात है। यस और नो? कोई किसी से भी ट्राई कर ले, मुझे बस दोनों इक्वेशन से आप एक्स बता दो क्या क्या आया, कितना आया? 2000 ही आएगा। यस और नो? एक्स का क्या मतलब होता है? इसका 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 एडिशन इसके साथ रिलेट करो, कितना बना? 6 और 8 14 और 12 26। 26 में मैं ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं एक्स के कितना हो जाए? 26,000 हो जाए। यस और नो? यही है। तो यहां से एक्स कितना आ जाएगा, ऊपर वाली इक्वेशन से एक्स कितना आ जाएगा? 1000 आ जाएगा। क्या आ जाएगा? ऊपर वाली से 1000 आएगा हमारा, कितना आएगा? क्योंकि हमारा ये 6000 आंसर आना चाहिए ना। अरे भाई इसका 1000 आएगा, एक्स तो बदलेगा ना। अरे यार दोनों में सेम एक्स आ गया, फिर वैल्यू नहीं चेंज हो जाएगी। इस ऊपर वाली इक्वेशन का एक्स कितना आया? 2000। 6 और 8 14 और 12 26। 26 में अगर x multiply करके देखूं तो 26,000 आना चाहिए, तो x की वैल्यू 1000, 1000 को मल्टीप्लाई करो इससे तो कितना आंसर आया? फाइनल आंसर सेम रहेगा, फाइनल आंसर सेम रहेगा, लेकिन याद रखना इसमें कोई गड़बड़ मत करना, ठीक है। तो क्या आंसर आया? इसको कितने पैसे मिले? 6000। इसको कितने मिले दूसरे को? 8000। और इसको कितने मिले? 12,000। नीचे वाले से करो, इसका एक्स कितना आया? नीचे वाले का, इसका एक्स बदलेगा, इसका एक्स कितना आया? क्यों आया 2000? क्योंकि आंसर 6000 पता कब आएगा? क्योंकि अब आपने इस रेशो से कर रखा है। तो 2000 को 3 से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया वापस? 6000। 2000 को इससे 4 से मल्टीप्लाई किया तो आपको एक्स निकालना आ गया। जी आप बताओ, सबसे पहले रेशियोज निकालनी आई, उसके बाद ये आ गया, ये मत करो कोई बात नहीं, किसी इस वही कॉन्सेप्ट रखो, ऐड करा एक्स मल्टीप्लाई वो एक्स किया, क्योंकि एक्स क्यों निकालना होता है? क्योंकि हमें तीनों से मल्टीप्लाई करना होता है। यस और नो? आंसर निकालो, छोड़ो, इससे फर्क नहीं पड़ेगा, इतनी बड़ी भी कैलकुलेशन नहीं आ रही है कि अगर एक्स 1000 आ गया या 2000, उससे क्या फर्क पड़ रहा है। क्या कहते हो, समझ में आया? देखो अगर पेपर में 8/4 और कहीं 2 लिखा आया तो आप या तो इसको यूज कर लो या इसको यूज कर लो, मीनिंग सेम है। तो अगर आप इसको यूज करना चाहते हो तो इसको कर लो, इसको यूज करना चाहते हो तो इसको कर लो। अरे समझ में आया कि नहीं आया? अब मैं एक दो क्वेश्चन आपको देता हूं, उसकी फाइनल रेशियो आपने बतानी, राइट? फाइनल रेशियो आपने बतानी, लिखो, फाइनल रेशियो निकालो। अब ए बी की 3 2 है, ए बी की रेशियो दे रखी है 3 2, बी सी की रेशियो दे रखी है 2 3। फाइनल रेशियो बता देना बस, मैं और नहीं करूंगा। सी डी की रेशियो है आपकी 1 2। फाइनल रेशियो बता दो, ए बी सी डी क्या बनेगा। दूसरा क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए। ए बी का रेशियो 3 2, ए बी का रेशियो 3 2, बी सी का रेशियो 2 3, बी सी का रेशियो 2 3, सी डी का रेशियो 1 2, डी ई का रेशियो 3 1। अब इससे ज़्यादा क्वेश्चन अगर आप करो, इससे ज़्यादा बड़े लेवल का क्वेश्चन नहीं बनेगा। इनमें तो रेशियो ही पूछेगा आपसे डायरेक्ट, इससे आगे तो आप डील कर ही लोगे, टोटल हो या डिफरेंस हो वो मैनेज कर लोगे आप। फाइनल रेशियो बताइए, ए बी सी डी का क्या आया, सबने वही तरीका लगाना है, पड़ोसी से भरना है उसको, फिर मल्टीप्लाई करना है टोटल वैल्यूज को, राइट। एक बार फिल करवाना है। यहाँ पे क्या क्या आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, वेरी गुड। यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, पड़ोसी से फिल कर दिया, ये टोटल वैल्यू कितनी बनेगी, 3 6 6 आएगा, है ना। मल्टीप्लाई करना है। अब इनके पड़ोसी भी फिल करो, इसका पड़ोसी कौन है, 2, इसका फिर क्या हो गया, ये फिल हो गए, इसका कौन आएगा, अब तो मल्टीप्लाई कर लोगे ना वर्टिकली। अरे रेशियो बड़ा सिंपल तरीका है भाई, कोई और इधर उधर की मल्टीप्लाई मत सीखो, सिंपल स्टेप सीखो, फाइनल रेशियो बनाना सीखो, ठीक है। बताइए आंसर कितना आ रहा है, 3 2 3 6, आप मतलब डिवाइड करके बोल रहे हो,
6
6 4 6 4 6 12, ये भी ठीक है। और जो ये एक्चुअली पूरा डिवाइड करके बोल रहे हैं कि पूरा पूरा ये 2 से डिवाइड हो रहा है, किससे हो रहा है, वो आपके लिए आसान हो जाएगा, बस वो एक स्टेप और ईजी हो जाएगा रिलेट करना। एक्स बदल जाएगा, पर क्या बदल जाएगा, अब किसी फ्रेंड से पूछना मत पेपर में कि आपका एक्स क्या है, मान लिया उनका कुछ और आ रहा है, आपका कुछ और आ रहा है, फिर मैं आप परेशान हो जाए कि मेरा एक्स गलत हो गया, शायद आपने उसको डिवाइड नहीं किया, ठीक है। बाहर आके स्ट्रेस नहीं लेनी, अच्छा उसका एक्स ये आया था, मेरा तो कुछ और आ रहा था, ठीक है। तो इसका मतलब एक बात पता चल गई आपको, एक्स डिफरेंट हो सकते हैं, HCF जो होता है, जो मल्टीप्लाई करना होता है। फाइनल आंसर पूछ सकते हैं आप, लास्ट करके दिखाओ, ABCDE। हाँ जी, आपको पता चला कैसे निकाला, पड़ोसी से फिल करो और बाद में मल्टीप्लाई कर दो, समझ में आया? इधर आ जाओ, इसको बताओ, इसको करके दिखाओ।
सर ये तीन रो में क्यों है?
दो में नहीं हो सकता।
नहीं, 4 एलिमेंट है ना, 3 में होगा।
तो तीन रो, अगर तीन होंगे तो दो में।
हाँ, मतलब तो आपको सारे एलिमेंट फिल करने हैं, क्या करने हैं, सील। अब 4 एलिमेंट 4 है, 3 रो में आप 3 वाला करके देखो, वो 3 रो में ही बनेगा, ठीक है, क्योंकि तीन के रेशो डिस्ट्रीब्यूट करनी है, अब 4 की डिस्ट्रीब्यूट करनी है ना, तो 4 लोगों में डिस्ट्रीब्यूट होगा, ए बी का बी, ए सी का ए डी का, बी सी का बी डी का, ऐसे, ठीक है। अब देखो अब कितना बनेगा, अब लेंथ ही हो जाएगा, 5 रो में जाएगा, 5 वैल्यू आपसे यहाँ से आने वाली है।
3 2 3 6
दिखाओ करके। फाइनल रेशो अगर निकालनी नहीं आएगी तो उसके बाद टोटल दे रखा होगा उसका कोई फायदा नहीं है, निकाल नहीं पाओगे आप, क्योंकि जब तो यही गड़बड़ है आपकी क्वेश्चन में, फिर आगे तो करने का फायदा ही नहीं। कुछ ने बताया क्या क्या आंसर बताया,
6 4 6 12 4 6 4
6 6 4
6 12
6 12 4। देखना भाई ये आ रहा है क्या। अगर आपका इससे डिफरेंट भी आया है तो आप उसको डिवाइड करके देख लेना, सेम वैल्यू से डिवाइड होके इन्होंने शायद कोई डिवाइड कर दिया, हो सकता है इससे बड़ी वैल्यू करा है, नहीं किया, देखो फिर क्या आंसर आ रहा है। A B 3 2 2 3 C D 1 2 और 3 1
डिवाइड करके 3 2 3 6 1
18। दिखाना दिखाना बताओ बताओ, 18 आया और क्या है, 12 18 20 36 12। चेक कर लो भाई, अगर आपकी सारे वैल्यू डिवाइड नहीं, गलत है ये, नहीं हो सकता ऐसे, ये गलत है, यहाँ गलत हो गए, क्योंकि आएगा नहीं इसका, क्योंकि इससे डिवाइड करके ये बनना चाहिए ना, फिर नेक्स्ट स्टेप तो यही है, नहीं बनेगा, ये आएगा फिर। ये आपने अभी क्लास में छोड़ रहा हूँ, क्लास के बाद अभी करके देखना है, और अगर नहीं हुआ ठीक है तो क्लास के बाद जब जीएस खत्म हो जाएगी तो मुझसे पूछ के जाना है, इसको लेकर क्वेश्चन मार्क नहीं रहना चाहिए। फाइनल रेशो अगर निकालनी आ गई तभी टोटल निकाल पाओगे, याद रखना, नहीं तो वो टोटल वाला क्वेश्चन तो आपका आपसे होगा ही नहीं। 5 लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करवाना हुआ आपको कुछ, तो फाइनल रेशो आपके पास है नहीं, तो एक्स कैसे निकालोगे? फाइनल रेशो निकालनी आनी चाहिए ना, तो फाइनल रेशो कैसे निकलेगी? नेबर को फिल करके, नेबर फिल कर दिए सारे, मल्टीप्लाई कर दिया, समझ में आया, फाइनल रेशो आ जाएगी। अब इसको छोटा कर लेना, अब इसको छोटा कर लेना, क्या करना, 2 से डिवाइड कर लेना, क्या कर लेना, तो कि ताकि हमें थोड़ा आसान हो जाए। 2 से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, हो रहा है, 3 से भी हो जा रहा है,
3 2 3 6 2 1
समझ में आया? और भी हो रहा है, और किस पे हो रहा है,
3 2 3 6 2 1
फिर तो 6 से हो जाएगा ही, डायरेक्ट 6 से कर लो। मैं आपको बताऊंगा HCF निकालना होता है इसकी कंडीशन में, 6 से भी हो रहा है।
इससे ना आसान हो जाएगा आपके लिए, इस पर एक्स बदल जाएगा, इससे इसका एक्स कुछ और होगा। दो फ्रेंड के पास पास रोल नंबर आ गए और आपस में कंफ्यूज हो गए, मेरा तो ये आ रहा है, आधे घंटे से बैठे सर पकड़ के क्या ही करें इसका, करा तो ठीक था, मेरा एक्स कैसे कैसे आ गया। तो ये थोड़ा इजी रहेगा, ठीक है, क्योंकि ज्यादा बड़ी वैल्यू होगी। आया समझ में? तो फाइनल रेशो मैं कंक्लूड कर रहा हूँ क्लास को, अगर निकालना नहीं आता तो इसको आज क्वेश्चन मार्क नहीं रहना चाहिए आपके फेस पे कि फाइनल रेशो कैसे निकलेगी, चाहे 5 वैल्यू हो, 6 हो, 10 हो, 20 हो, समझ में आया? उसके बाद टोटल के साथ इक्वेट करना मैंने आपको बता ही दिया। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, पार्ट्स क्या होते हैं, पार्ट समझ में आया? मीनिंग क्या है इसका, इसका मीनिंग बताओ क्या है? 3 2 5 और 3 8 और 6 14 और 2 16 ना, 3 2 5 3 8 14 16। इस प्रॉपर्टी के कितने पार्ट किए हैं? 16 पार्ट। 16 पार्ट में से कितने हिस्से इसको चले गए हैं? 3। इसको कितना गया है? 1/2। तो 16 पार्ट का मतलब 1/16 1/16 1/16 कितनी बार? 16 बार, 16 बार, है ना। इसको कितने पार्ट आए? 3 पार्ट। तो इसको कितने बार, कितने 16 आएंगे? तो इसको कितने हिस्से आएंगे? 3/16 पार्ट आए। कितना बार आएगा प्रॉपर्टी का? उस टोटल प्रॉपर्टी का 16 पार्ट, 16, ये नीचे टोटल होता है ना हमेशा, नीचे क्या होता है रेशो में, उस टोटल का कितना पार्ट मिला इसको? एक हो 3 पार्ट। इसको कितना पार्ट मिला टोटल का? 16 का कितना पार्ट मिला इसको? 2 पार्ट। 2 पार्ट मतलब 1/16 और 1/16। हाँ जी, 1 और 1 2, 2/16 का मतलब कितना होता है? 1/8। तो इसके पास 1/8 पार्ट आएगा प्रॉपर्टी। कितना पार्ट आएगा? अरे समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो ये जो चीजें हैं मैंने कल परसेंटेज चेंज में भी सिखाई थी, अब रेशो में भी आप कोशिश कर रहे हो आगे बढ़ने की, प्रैक्टिस करने की। तो एक बार अपने चीजों को देख लो भाई, कोई डाउट हो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है।